हेलो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बिल्कुल स्वस्थ हो गए टमाटर की तरह। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आज की क्लास में हम लोग देख क्या डिस्कस करने वाले हैं, exercise 10.2 को डिस्कस करने वाले हैं। बहुत शानदार तरीके से इसको हम लोग एक एक कॉन्सेप्ट को काफ़ी बारीकी से सॉल्व करने वाले हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आओ द जोश, हाय सर। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, कुछ इंस्ट्रक्शन है, मैं फटाफट बता देता हूँ। अगर कोई प्रचंड विद्वान मेरी इस वीडियो को देख रहा है तो कृपया कर मैं उनसे निवेदन करूंगा कि आप वीडियो को ना देखें, क्योंकि आप सोचोगे कि बिल्कुल फटाफट स्पीड में सारी चीज़ें हो जाए तो ऐसा नहीं होगा। मेरा वीडियो थोड़ा सा लेंदी होगा, लेंदी इन द सेंस कि काफ़ी, अ, टाइम कंज्यूमिंग होगा, टाइम लेगा, टाइम टेकन रहेगा। लेकिन मैं ऐसा मान के पढ़ा रहा हूँ कि एक आठवीं का विद्यार्थी, आठवीं का छात्र जो है, आठवीं का स्टूडेंट जो है, वो बैठ के पढ़ रहा है, वो बैठा है सीखने के लिए, है ना। इसलिए मैंने कहा कि पहला इंस्ट्रक्शन मेरा है कि कोई प्रचंड विद्वान अगर बैठा हो तो मेरे वीडियो ना देखे, लेकिन हाँ, कोई आठवीं का विद्यार्थी बैठा है तो वो ज़रूर जितने भी क्वेश्चन मैं अटेम्प्ट करूँगा उसको ज़रूर देखना। ओके, दूसरा इंस्ट्रक्शन ये है कि यदि आपको ये धुंधला अगर दिख रहा हो, स्क्रीन अगर धुंधला दिख रहा हो, ये क्वेश्चन धुंधला दिख रहा हो, तो आप क्या करो, थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी बढ़ा लेना, क्योंकि यूट्यूब में फैसिलिटी रहती है वीडियो क्वालिटी बढ़ाने की। तीसरा इंस्ट्रक्शन ये है कि जितने भी यहाँ पे प्रॉब्लम मैं यहाँ पे 10.2 के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, इन प्रॉब्लम्स को ज़रूर अपने को अपने बुक से, आपके पास जो बुक है उससे मैच करा लेना कि यही प्रॉब्लम है। ओके, और तीसरी बात ये कि आप चाहे जिस भी मीडियम के हो, हिंदी मीडियम के हो, चाहे आप इंग्लिश मीडियम के हो, ओके, हिंदी या इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी हो, आपको, आप दोनों विद्या, दोनों मीडियम के विद्यार्थी को कंप्लीट, कंप्लीट जो मैं समझा रहा हूँ वो कंप्लीट, कंप्लीट समझ में आने वाला है। कोई कंसेप्ट नहीं छूटेगा, एक एक क्वेश्चन बनेगा। हिंदी मीडियम के विद्यार्थियों का क्वेश्चन यही क्वेश्चन हिंदी में लिखा हुआ है और इंग्लिश मीडियम का यही क्वेश्चन इंग्लिश में लिखा हुआ है। ओके, बस यही डिफरेंस है। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आज exercise 10.2 का ये जितने भी क्वेश्चन है इसको जरूर मैच कर लेना। 1 से 6 तक डिस्कस कर रहे हैं। ओके, तो ये रहा आपके पास में पहला क्वेश्चन। पहला सवाल बनाने से पहले मैं अपने आप को थोड़ा सा एक, मैं अपने आप को थोड़ा सा इधर की तरफ ले आता हूँ ताकि क्या कर पाऊँ, यस, इधर की तरफ ले आता हूँ, यस। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, अब शुरू करते हैं काउंटडाउन। अब क्या शुरू करते हैं, काउंटडाउन शुरू करते हैं। देखो जरा। ओके, तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आप देखो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन आपका ये कह रहा है क्या कि थ्री एंगल, क्या कह रहा है कि three angle of a quadrilateral are 80 degree. Clear है?
ठीक, 110 डिग्री एंड 120 डिग्री रेस्पेक्टिवली। कह रहा है कि एक क्वाड्रिलेटरल है। अब बात आती है कि सर क्वाड्रिलेटरल that means क्या होता है? क्वाड्रिलेटरल मतलब मीन्स होता है मेरे टमाटरों की जिसमें फोर साइड हो, वैसी आकृति जिसके अंदर में फोर साइड हो, या वैसा फिगर जिसके जो फोर साइड से बना हो, क्योंकि इस चैप्टर का नाम ही आपका पॉलीगॉन है, यानी कि वैसी आकृति वैसा पॉलीगॉन जो फोर साइड से बना हो उसी को बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। अब क्वाड्रिलेटरल में बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना, स्क्वायर है, रोम्बस है, रेक्टेंगल है, ट्रेपीजियम है, ओके, पैरेललोग्राम है, कितने सारे हैं, है ना, सबका अलग अलग नाम है, लेकिन जो फोर साइड से बना हुआ है उसको साफ साफ नाम क्या दिया गया, क्वाड्रिलेटरल। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों कह रहा है कि एक क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल में कुछ भी हो सकता है जिसमें से थ्री एंगल दे रखा है। ये सब सबसे पहले यही लाइन लिखा है, थ्री एंगल दे रखा है, क्या 80 डिग्री, 110 डिग्री, 120 20 डिग्री रेस्पेक्टिवली क्रमशः। ओके, तो कह रहा है कि डिटरमाइन द फोर्थ एंगल, तो चौथा एंगल। तो देखो एक क्वाड्रिलेटरल मैं यहाँ बनाता हूँ, ध्यान से देखना, मैं क्या करता हूँ, एक क्वाड्रिलेटरल मैं यहाँ पे कुछ यूँ बनाता हूँ, ध्यान से देखते रहना, ठीक है। आ, एक मिनट, हाँ ठीक, थोड़ा सा मैं ऐसे करके एक क्वाड्रिलेटरल मैं यहाँ बनाता हूँ, देखो जरा, क्वाड्रिलेटरल that means क्या होता है, जिसके अंदर में फोर साइड्स होते हैं वही क्या कहलाता है आपका, क्वाड्रिलेटरल कहलाता है मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों। तो देखो इसमें कितने एंगल बन रहे हैं, फोर एंगल। देखो ये क्वाड्रिलेटरल है, मैं यहाँ नाम दे रहा हूँ ए बी, आप अपने कॉपी में भी बनाना तो बहुत अच्छे से बनाना, C D, A B C D. Okay, तो इसमें एंगल कहाँ कहाँ बन रहा है, ए एंगल, यहाँ पे बी एंगल, यहाँ पे सी एंगल और यहाँ पे क्या हो गया, डी एंगल। क्लियर हुआ, इतनी बात समझ में आई? ये डी एंगल हो गए आपके, ठीक है। तो टोटल कितने एंगल बने, one two three four. Total कितने एंगल बने, फोर एंगल बने, यानी कि क्वाड्रिलेटरल में कितने एंगल, कितने साइड कितने होते हैं, तो फोर, और एंगल भी कितने होते हैं, एंगल भी कितने होते हैं, फोर होते हैं। तो फोर साइड, फोर साइड में से थ्री एंगल दिया हुआ है, मान लो कि 80 डिग्री ये दिया हुआ है, ठीक है, 110 डिग्री ये बी एंगल दिया है 110 डिग्री, और एक दिया हुआ है 120 डिग्री, एक क्या दिया हुआ है 120 डिग्री, ये वाला सी एंगल। ओके, डी मुझे नहीं पता है। आप बोलोगे सर ए बी सी को ही क्यों आपने ले लिया, आप ए डी सी को क्यों नहीं लिया आपने एंगल में, इसको डी को 110 डिग्री 110 डिग्री बोल देते, सी को 120 बोल देते, या फिर 80 यहाँ से स्टार्ट करें, बी को 80 मानते, आपको जो इच्छा करे उसको आप मान लो, है ना। ये this is depend on you, ये आपके ऊपर कंप्लीट डिपेंड करेगा कि आप क्या मतलब किसको क्या मान रहे हैं। मैंने इस तरह से ले लिया एंगल, ठीक है, एक एंगल खाली है, तो बोल रहा है कि जो चौथा एंगल है, डिटरमाइन द फोर्थ एंगल, तो चौथा, चौथा एंगल कौन बच गया, डी, तो यही डी को निकालना है कि कितना डिग्री होगा। अब हम लोग को जो जो गिवन है उसको पहले लिख लेते हैं, सॉल्यूशन पे आते हैं, ठीक है, सॉल्यूशन पे जो जो गिवन है सबसे पहले हम लोग लिखते हैं गिवन।
जो गिवन है बहुत अच्छे से हम लोग फिनिश करने वाले हैं। गिवन मतलब होता है जो दिया हुआ है हमारे क्वेश्चन में। तो क्या क्या दिया हुआ है देखो जरा, एंगल ए मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ना, ये मैंने क्वाड्रिलेटरल एक बनाया है, ठीक है, तो इसको लिख सकता हूँ ना angle A equal to eighty degree. देखो जरा मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ angle A equal to eighty degree दे रखा है, ठीक है, और क्या दे रखा है angle B equal to one hundred ten degree, okay, और क्या कॉमा देते हुए चलेंगे, एंगल सी इक्वल टू क्या दे, दे रखा है one hundred twenty degree. Angle C कितना दे रखा है मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, 120 डिग्री, ओके। अब चलो एंगल डी हमें नहीं पता है, क्या नहीं पता है, एंगल डी जो है ये क्वेश्चन मार्क है, यही नहीं पता है मुझे। क्या बनाया मैंने, क्वेश्चन मार्क है ना, प्रश्नवाचक मैंने यहाँ पे बना दिया है। एंगल डी ही हमें नहीं पता है, जो दिया हुआ है उसको लिख लिया, जो नहीं पता है उसको भी बता दिया। लेकिन हम लोग को ये पता है कि एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर का कोण जितना भी होता है सबका सम, जैसे angle A, angle B, angle C, angle D, इन चारों को ऐड किया जाता है, जब प्लस किया जाता है तो सब कुछ ऐड करने के बाद उसका योगफल, योगफल को इंग्लिश में बोलते हैं क्या, सम। योगफल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सम बोलते हैं, है ना। तो जो चारों का योगफल आएगा, चारों का जो सम आएगा ऐड करने से, वो 360 होता है। ये क्या है, ये एक क्वाड्रिलेटरल की क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है, एक विशेषता है क्वाड्रिलेटरल की। तो हम लोग को पता है क्या, है ना, क्या एंगल ए हम लोग लिख सकते हैं ना, angle A plus angle B plus angle C plus देखो एंगल डी, ऐसे लिख सकते हैं, इक्वल टू क्या लिखेंगे हम लोग, 360 डिग्री, है ना। जब चारों एंगल को ऐड किया जाता है, यानी कि फोर एंगल्स आर एडेड, जब चारों एंगल को जोड़ा जाता है तो we get 360 degree, हम लोग को 360 डिग्री मिलता है। तो चलो एंगल ए कितना है, 80 डिग्री। अब जिसकी जो वैल्यू है, ए की वैल्यू है 80 डिग्री, एंगल बी की वैल्यू है 110 डिग्री, एंगल सी की वैल्यू है 120 डिग्री। तो जिसकी जो वैल्यू है वो वैल्यू उसके ठीक नीचे नीचे लिख देते हैं। एंगल ए कितना है, 80 डिग्री, तो लिखो इसके नीचे, लिख दिया मैंने 80 डिग्री प्लस एंगल बी कितना है 110 डिग्री, 110, 110 डिग्री। एंगल सी कितना है 120 डिग्री, ये लिख दिया मैंने। प्लस एंगल डी कितना है, एंगल डी ही नहीं पता है मुझे, तो एंगल डी को एंगल डी ही रहने दिए, इक्वल टू 360 डिग्री। इधर में तो आपको पता है कि सबको ऐड करने से, सभी को ऐड कर दूं, करूंगा मैं तो 360 के बराबर होगा। इतनी बात समझ में आई। अब क्या करते हैं, 80, 110 और 120 ये सबको ऐड कर लेते हैं। क्लियर है। चलो तो 120 में ये 80 ऐड करो तो कितना हो जाएगा, 200। क्लियर है। और 200 में ये 110 ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, 310। कितना हो जाएगा, 310। कितना हो जाएगा, इन तीनों को, इन तीनों को आपको क्या करना है, ऐड करना है। क्लियर है? तो 80, 110, 120, आप जब इन तीनों को ऐड करते हो तो कितना आता है, 310 डिग्री। कितना? 310 डिग्री प्लस एंगल डी, ये क्या हो गया, ये एंगल डी अपने जगह पे प्लस में, क्लियर है, इक्वल टू 360 डिग्री, ये हो गया। अब जब ये 310 को हमें तो एंगल डी, चौथा एंगल निकालना है एंगल डी को, अब ये 310 को मैं इक्वल के उधर भेजूंगा, देखो ये बराबर के इधर भेजूंगा, ट्रांसपोज करूंगा, उधर में ट्रांसफर करूंगा, तो क्या होता है, जो चीज प्लस में रहता है वो माइनस में हो जाता है और जो माइनस में रहता है वो प्लस में हो जाता है। ये क्या है, ये ट्रांसपोज का नियम है। ये जब आप <clears throat> इक्वल को उधर भेजते हो तो ऐसा होता है। देखो ये 310 कैसा नंबर है, ये पॉजिटिव है, ये प्लस का नंबर है क्योंकि इसमें माइनस नहीं लगा है। तो जो प्लस वाला रहेगा वो उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस। याद रहे, जो प्लस वाला रहेगा उधर जाके क्या हो जाता है, माइनस। तो इधर में क्या है, ये एंगल डी है, एंगल डी कैसा है, पॉजिटिव है, तो एंगल डी को एंगल डी ही रहने दो। और इसके आगे मैं पॉजिटिव लिखूं, इसके आगे मैं पॉजिटिव लिखूं या ना लिखूं, ये है तो पॉजिटिव, अगर पॉजिटिव रहे तो भी चलेगा और ना लिखोगे तो भी चलेगा, तो भी ये पता चल रहा है कि एंगल डी जो है वो पॉजिटिव में है। अब 310 को आपने इधर बुलाया है तो इधर में सबसे, इधर में तो पहले पहले से क्या है 360 तो है ही पहले से, इधर में भेजा किसको है आपने, है ना। थोड़ा सा मैं यहाँ पे करेक्ट कर लेता हूँ जीरो को, है ना। इधर में तो 360 तो आपका है ही, आपने इसको भेजा किधर है, इधर का ये जो साइड है, इधर के साइड, ये देखो इक्वल के इधर साइड को एलएचएस बोलते हैं और इधर साइड को आरएचएस, तो एलएचएस से वैल्यू आरएचएस में जा रही है, तो 310 को इधर भेजे हो तो ये प्लस में है तो क्या हो जाएगा माइनस में, तो माइनस में कितना 310 डिग्री। एक एक छोटी सी छोटी बारीक चीज़ों को भी मैं बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से देख लेना, राइट, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और आप अपने क्लास में अव्वल नंबर का यानी कि जबरदस्त वाला बच्चा बनोगे मैथमेटिक्स का। तो 360 डिग्री माइनस 310 डिग्री, तो ये क्या हो जाएगा आपका 50 डिग्री। 360 में से 310 डिग्री चला गया, कितना बचा 50 डिग्री। आप आंसर भी देख लेना, अपने बुक में मैच भी करा लेना कि एंगल डी जो है वो मेरा 50 डिग्री आंसर आ रहा है, तो आपके बुक में ये है या नहीं है। ओके, तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, यदि ये मेरा पहला क्वेश्चन यदि आपको समझ में आ गया है तो एक थम्सअप हो जाना चाहिए और बहुत ज़बरदस्त तरीके से और भी इसके जितने भी प्रॉब्लम्स है सबको सॉल्व कर लेते हैं। तो पहला प्रॉब्लम तो हो गया, अब इसी पे मुझे थम्सअप एक दे दो। थम्सअप मतलब क्या होता है? थम्सअप मतलब लाइक होता है मेरे बच्चे, थम्सअप मतलब क्या होता है, लाइक की बातें करता हूँ। ओके, क्वेश्चन नंबर टू देखो, फटाफट से। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, देखो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि इफ, क्या कह रहा है कि if three angle of any quadrilateral, कह रहा है कि if three angle of any quadrilateral, देखो ये नाम से समझ जाना, ये क्वाड्रिलेटरल मतलब होता है कि जिसमें फोर साइड रहे और फोर एंगल रहे, उसी को चतुर्भुज बोलते हैं। किसमें, किसमें, हिंदी में बोलते हैं। क्वाड्रिलेटरल मतलब चतुर्भुज, ठीक है। और थोड़ा सा फनी में बोलते हैं तो चतुर्भुज, है ना, थोड़ा फनी में हंसने के लिए तो चतुर्भुज <laughs> है ना, चतर, है ना, ठीक है। ऐसे हम लोग बचपन में बोलते थे, लेकिन आप लोग थोड़ा <laughs> फनी बनना। ओके चलो यहाँ पे देखते हैं। If three angle of any quadrilateral are equal and fourth angle is 75 degree, कह रहा है कि इफ मतलब होता है अगर, क्वेश्चन समझ गए ना बेटा, क्वेश्चन यदि आप समझ गए तो समझ लो कि आधे से ज़्यादा जंग तो ऐसे जीत गए आप। क्लियर है प्रॉब्लम बनाने का? तो क्वेश्चन समझो, अगर three angle of any quadrilateral, अगर कोई एक, कोई एक क्वाड्रिलेटरल है उसका तीन एंगल जो है आर इक्वल, तीन एंगल जो है वो इक्वल है, है ना। क्वाड्रिलेटरल में चार एंगल होता है, फोर एंगल्स होते हैं, जिसमें से थ्री एंगल्स क्या है, इक्वल है, थ्री एंगल क्या है, इक्वल है। एंड फोर्थ एंगल, और जो चौथा जो एंगल है वो 75 डिग्री है। क्लियर है? तो then determine the measure of each of the three angle, equal angle. तो कह रहा है कि जो तीन एंगल जो इक्वल है उसको आपको निकालना है कि कितना डिग्री का होगा। क्लियर है प्रत्येक का। तो चलो मैं एक काम करता हूं, यहां पे एक क्या बना लेता हूं, एक क्वाड्रिलेटरल बना लेता हूं। फिर से मैं क्या बना लेता हूं, एक क्वाड्रिलेटरल बना लेता हूं। तो ये रहा एक क्वाड्रिलेटरल, ये देखो मैंने बना लिया, ठीक है। क्वाड्रिलेटरल मतलब that means क्या होता है, जिसमें फोर साइड्स होते हैं। चलो देखो जरा, अब ये एंगल हो गया, मैं यहाँ पे नाम भी दे रहा हूँ ए, यहाँ नाम दे रहा हूँ बी, यहाँ नाम दे रहा हूँ सी, यहाँ नाम दे रहा हूँ। आप भी सेम ऐसे ही पिक्चर बना बना के आप अपनी कॉपी में भी नोट डाउन करना या बनाना, या अपने टीचर को भी दिखा सकते हो आप, ठीक है। ये एक क्वाड्रिलेटरल बना लिया, ए बी सी डी लिख लिया मैंने, ओके। अब 75 डिग्री कितना, ये 75 डिग्री, ठीक है। तो चलो पहले तो क्या बोला है कि थ्री एंगल जो है वो इक्वल है, तो चलो मान लेता हूं कि ये ए जो है एक्स डिग्री है, तो बी भी क्या हो जाएगा एक्स डिग्री, और सी भी क्या हो जाएगा एक्स डिग्री। हमें तो नहीं पता है, बस इसने कहा है कि इसमें एक क्वाड्रिलेटरल है जिसका तीन एंगल सेम सेम है, तो ए भी एक्स, ये भी एक्स, ये भी एक्स, लेकिन बोल रहा है कि चौथा, ये देखो फोर्थ एंगल, लेकिन चौथा जो एंगल है वो है आपका 75 डिग्री। बेटा अगर आप हिंदी मीडियम के विद्यार्थी कोई देख रहे हो ना, यदि यकीन मानो यदि मैं नहीं समझा पाया ना बेटा, तो आप ये वीडियो छोड़ देना, ठीक है। यदि मैं नहीं समझा पाया है ना, आपको नहीं सिखा पाया, तो आप ये वीडियो को यहीं पे रोक देना और छोड़ देना, चले जाना।
ठीक है, ये मैंने क्या लिखा, ये मैंने लिखा 75 डिग्री। कोई फर्क नहीं है कि हिंदी मीडियम चाहे इंग्लिश मीडियम, मैं जो पढ़ा रहा हूँ बस उसको ध्यान से आप अपने कान तक जाने दो, अपने माइंड तक जाने दो। ठीक है, 75 डिग्री। ओके, इतना हमने क्वाड्रिलेटरल बना लिया, तीनों एंगल सेम है, एक एंगल 75 डिग्री है। अब कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा था कि जो ये तीनों एंगल सेम है, हर एक का आपको क्या बनाना बताना है कि कितने कितने एंगल इसके होंगे। ए कितना होगा, एंगल बी कितना होगा, एंगल सी कितना होगा, एंगल डी कितना होगा। चलो अब जो मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, है ना, सॉल्यूशन, उसको ध्यान से देखना। ठीक है, सॉल्यूशन में हमने क्या लिखा, मैंने मान लिया, है ना, लेट मान लिया, क्या मान लिया कि angle A equal to angle B equal to angle C equal to X. हमने माना कि एंगल ए भी एक्स है, एंगल बी भी एक्स है, एंगल सी भी एक्स है। तो ऐसा क्यों माना हमने, क्योंकि क्वेश्चन ही कह रहा था, है ना, क्योंकि क्वेश्चन ही यहाँ पे ए बाई सी लिख रहा हूं, यानी कि according to problem, according to problem, यानी कि प्रश्न के अनुसार, प्रश्न के अनुसार ये बातें कही गई है, तो मैंने मान लिया एक्स। ठीक है, एक्स डिग्री, क्लियर हो गया। अब चलो एंड एंगल डी, यहाँ पे angle D equal to 75 degree, ये भी लिख लिया। अब चलो हम लोग को पता है क्या, हम लोग को we know that, हम लोग को पता है, है ना, we know that, हम लोग जानते हैं कि, हम लोग क्या जानते हैं, हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं कि एंगल, सभी एंगल को एक क्वाड्रिलेटरल के सभी एंगल को ऐड किया जाए, और कौन सा, ये सभी एंगल कैसे होने चाहिए, अंदर का, अंदर में ये बन रहा है ए बी सी डी, ये angle A angle B angle C angle D अंदर में बन रहा है, इस पिक्चर के अंदर में। ओके, तो इंटरनल एंगल का सम, चारों एंगल को ऐड किया जाए तो 360 होता है, इससे पहले वाले क्वेश्चन में देखे थे। तो लिख लेते हैं angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal to 360 degree, ये हमने लिख लिया। एंगल ए कितना है, एंगल ए है मेरा एक्स डिग्री माना हूं मैं, तो यहाँ लिख लेता हूँ x degree plus angle B कितना है एक्स, एंगल सी कितना है एक्स, और प्लस एंगल डी कितना है 75 डिग्री, ये रहा 75 डिग्री हमने लिख लिया, इक्वल टू 360 डिग्री ये लिख लिया। ठीक है, अब चलो ये x degree x degree x degree तो कितना हो जाएगा, एक्स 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 तो कितना हो जाएगा three x, x plus x plus x plus x तो कितना हो जाएगा three x plus seventy five degree equal to 360 degree. ठीक है, अब चलो 75 को इक्वल के उधर भेजो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे three x equal to 360 डिग्री और माइनस का 75 डिग्री। अब देखो ध्यान से देखो, ये 75 में किसी तरह का एक्स वाई जेड ऐसा कुछ लगा हुआ नहीं है, ये बस शांति से अकेला है बेचारा, नंबर है बस। क्लियर है? ये 75 केवल नंबर है 75, तो इसलिए ये इक्वल के उधर गया। तो मैंने बताया ना कि ये ट्रांसपोज यानी कि जब हम लोग ट्रांसफर पक्षांतर करते हैं, पक्षांतर यानी कि उधर ले जाते हैं, तो प्लस वाला चीज माइनस हो जाता है, है ना, साइन अपना चेंज कर लेता है। क्लियर है? याद रहे, इक्वल के उधर अगर ले जा रहे हो तो क्या हो जाएगा, प्लस का चीज माइनस, अगर यही माइनस में रहता तो प्लस हो जाता। बस आप ध्यान में रखो कि इक्वल के उधर से इधर से उधर ले जाओ, चाहे उधर से इधर बुलाओ, जो साइन रहेगा उसका वो चेंज हो जाएगा। ओके, तो ये साइन चेंज हो गया, ये माइनस हो गया, तो क्या हो जाएगा आपका थ्री एक्स इक्वल टू, अब थ्री सिक्सटी डिग्री में से सेवेंटी फाइव घटाओ जरा, देखो यहाँ पे कर रहा हूँ, थ्री सिक्सटी में से सेवेंटी फाइव आपको क्या करना है, घटाना है। देखो ये टेन, टेन में से फाइव जाएगा तो फाइव, ये क्या बन गया आपका फाइव, ये क्या बन गया फाइव, तो बाजू वाले से लेगा तो फाइव फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन में से सेवन जाएगा तो कितना हो जाएगा एट, है ना, क्या हो जाएगा एट, और ये क्या बन गया टू, तो क्या आ जाएगा टू एट्टी फाइव, कितना आ गया टू एट्टी फाइव। समझ में आया? घटाने पे ये थ्री सिक्सटी में से सेवेंटी फाइव घटाया तो क्या आ जाएगा टू एट्टी फाइव। अब चलो, अब मैं यहाँ एक लाइन खींच रहा हूँ, इधर मैं बनाता हूँ, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको बेटा जी इसके नीचे नीचे बनाना है, यहाँ पे मेरे पास जगह नहीं है, है ना, आप नीचे नीचे में बनाओगे, यहाँ पे नीचे नीचे बनाओगे, यहाँ जगह नहीं है, मैं इसलिए यहाँ पे बना रहा हूँ, इस यहाँ पे, ओके। तो क्या हो जाएगा x इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका टू हंड्रेड एट्टी फाइव बाई कितना, ये अब देखो जरा, ये थ्री को अब इक्वल के उधर ले जा रहा हूं तो ये उधर जाके ऐसा प्लस और माइनस नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये x का ये क्या है, कॉफिशिएंट है, ये x का क्या है, गुणांक है। तो जब भी गुणांक को हिंदी में तो गुणांक बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में क्या कहते हैं, कॉफिशिएंट, इसको क्या कहते हैं, कॉफिशिएंट। जब भी कॉफिशिएंट को किसी का भी वेरिएबल के साथ में जो भी कॉफिशिएंट कांस्टेंट जो टर्म लगा रहेगा, इक्वल के अगर उधर जाता है तो कहाँ चला जाता है, नीचे। नीचे मतलब डिनोमिनेटर में, नीचे मतलब हर में, हर, ठीक है। तो कहाँ चला जाएगा, नीचे, ये चला गया नीचे, ठीक है। अब थ्री से टू हंड्रेड एट्टी फाइव को डिवाइड करो, देखो जरा, अब मैं यहाँ पे करता हूँ डिवाइड, मैं ऊपर में इधर में करता हूँ, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा मिटा लेता हूँ, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा क्या कर लेता हूँ, मिटा लेता हूँ, ठीक है। ओके चलो जी मिट जाओ।
मीनारे, चलो देखो जरा, तो 285 बाई 3 ये हो गया। अब 3 से मैं क्या करता हूँ, 3 से 285 को बेटा ऐसे ही बनता है, ये सब रफ में किया जाता है, आपको डरना नहीं है, आपको ये मल्टीप्लाई डिवाइड ये सब तो आता होगा ना आराम से, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड है ना, एक पेज में साइड में पेज एक रखे रहना रफ वाला है ना, उसमें करते रहना। अब देखो 3 से 28 में लगाओ तो 3 कितने जा में, 3 9 जा 27 हो जाएगा, तो क्लियर है। अब देखो 28 में से यानी कि 28 में से 27 गया तो क्या बचेगा 1। अब ये 5 क्या हो गया नीचे आया, तो अब क्या बचेगा 3 में से, अब ये 15 है तो 3 5 जा, 3 5 जा 15। अब देखो 0 हो गया नीचे, तो कितने जा में चला जाएगा 95 जा में, तो 3 से ये कट गया, 3 से कट गया ये 3 1 जा में, 3 के टेबल में देखो 3 के टेबल से ही ये 1 जा में गया और ये 3 के टेबल से कितने जा में गया 95 जाने, तो मैंने ये लिख दिया यहाँ पे 95, ठीक है। अब चलो ये x equal to क्या आ गया, x equal to आपका आ गया 95, x equal to क्या आ गया, यहाँ पे कॉमा दे देता हूँ, कॉमा नहीं, ठीक है, चलो यहाँ लिख लेता हूँ। X equal to क्या आ गया 95 डिग्री, ओके। अब देखो x किसको किसको माने हो, angle A, angle B, angle C, है ना। देखो angle A, angle B, angle C को x माने हो, और यही पूछ रहा था कि जो ये तीनों एंगल है, 3 एंगल का आपको मेजरमेंट बताना है, तो तीनों एंगल कितना होगा 95, 95, 95। तो आप क्या लिखोगे, angle A equal to 95 degree और एंगल बी इक्वल टू भी ये भी 95 डिग्री, क्योंकि बी भी क्या था, बी भी एक्स ही था, क्योंकि तीनों बोल रहा था सेम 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 है, है ना। और angle C equal to 95 degree हो गया। तो ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ये हमारा क्या हो जाएगा मेरे बच्चे आंसर। तो इस तरह से आपको क्या करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ओके। अब मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, अब हम लोग चल रहे हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की। यदि समझ में आ गया हो तो एक लाइक कर देना और प्यारा सा कमेंट डाल देना। चलो बहुत मेहनत लगता है। क्वेश्चन नंबर 3 कह रहे कि ratio of adjacent angle of a parallelogram. देखो इससे पहले नाम ले रहा था क्या, क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल दो क्वेश्चन देखे, कोड दोनों क्वेश्चन में क्या नाम ले रहा था, क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल, लेकिन यहाँ पे क्या नाम लिया, पैरेललोग्राम। अब पैरेललोग्राम के बारे में यदि आपको बहुत अच्छे से जानना है तो इसका ये पार्ट नंबर 4 है, ये वीडियो पार्ट नंबर 4 है, इस चैप्टर का पार्ट नंबर 4 है, यानी कि 10वां चैप्टर का पॉलीगॉन का ये पार्ट नंबर 4 है। यदि ज़बरदस्त सारा चीज़ इस चैप्टर का एक एक चीज़ को अपने अंदर में डालना चाहते हो तो पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4 कुछ भी नहीं मैंने छोड़ा है, एकदम स्क्रैच से लेके एकदम बहुत अच्छे से समझाया है, ओके, है ना। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रहे कि ratio of adjacent angle of a parallelogram. अब देखो क्वेश्चन कह रहा है कि एक पैरेललोग्राम है जिसका एडजेसेंट एंगल का जो रेशियो है वो टू रेशियो थ्री है। ओके, तो जल जो जो पार्ट मैंने बताया वो सभी पार्ट्स को जाके देखना, तो आपको इस चैप्टर से कोई भी सवाल, कैसा भी सवाल आ गया तो आप उसको तो छोड़ने वाले नहीं हैं, है ना। अब बहुत मैथमेटिक्स से धुरंधर आपके आप बहुत मैथमेटिक्स से धुरंधर स्टूडेंट कहे जाओगे। ये देखो, ये आपका क्या है, ये आपका मैंने बना दिया पैरेललोग्राम, ध्यान से देखना, ये मैंने क्या बना दिया आपका पैरेललो, यहाँ से ये बना दिया मैंने पैरेललोग्राम, ठीक है। अब नाम दे देता हूँ यहाँ पे, चलो नाम देता हूँ पी क्यू आर और ये नाम दे दिया मैंने एस। इस बार ए बी सी डी ले रहा था, मैंने पी क्यू आर एस नाम दे दिया, इस बार थोड़ा नाम चेंज कर दिया। देखो जरा, अब बात आती है कि सर ये पैरेललोग्राम का मतलब क्या होता है। पैरेललोग्राम का मतलब होता है कि ये पी क्यू जो है वो पैरेलल होगा एस आर के, है ना। पैरेलल, ये सब पढ़ाया हूं मैं। ये पैरेललोग्राम नाम क्यों आया, तो ये इसका प्रॉपर्टी है। ओके, ये पैरेललोग्राम नाम लिया तो क्या-क्या बातें आपके दिमाग के अंदर में घूम जानी चाहिए, क्या-क्या आपके दिमाग में आज जैसे ही नाम लिया पैरेललोग्राम तो क्या-क्या इसकी चीज़ें आपके दिमाग में मतलब घर बनानी चाहिए, आपके दिमाग में आ जानी चाहिए। तो क्या-क्या होता है, ये पी क्यू जो होता है वो एस आर के बराबर होता है और एस पी जो होता है वो आर क्यू के बराबर होता है और पी क्यू जो होता है वो एस आर के पैरेलल होता है, एस पी जो होता है वो आर क्यू के पैरेलल होता है। यानी कि पी क्यू के अपोजिट कौन है, एस आर, एस पी के अपोजिट कौन है, आर क्यू. ओके, समझ में आया अभी? ओके, अब बात आती है कि सर और मुझे बताओ, ठीक है, आप इसमें कह रहे हैं कि determine the measure of each angle, आपको हर एक एंगल, प्रत्येक एंगल आपको बता, बनाना है, ठीक है। अब ध्यान से देखना मेरी बात, ध्यान से सुनना मेरी बात। अब यहाँ पे एक चीज ये भी लिखा है, पैरेललोग्राम तो है, तो ये है आपका पैरेललोग्राम। ओके, आप कह रहे हैं कि एडजेसेंट एंगल, अब सर ये एडजेसेंट एंगल किस नाम की चिड़िया है, एडजेसेंट एंगल थोड़ा सा मुझे समझाओगे क्या? हाँ, इसीलिए तो मेरे वीडियो को देख रहे हो ना मेरे बच्चे। एडजेसेंट एंगल अभी बताता हूँ। एडजेसेंट एंगल मतलब मान लो कि एक एंगल मेरा यहाँ है, तो इस एंगल से कनेक्टेड कौन कौन सा एंगल कहाँ कहाँ बनेगा, एक यहाँ बनेगा एस पे और एक बनेगा कहाँ, क्यू पे। एक कहाँ बनेगा, एक एंगल या तो एस पे बनेगा या तो एक एंगल क्यू पे बनेगा। तो एडजेसेंट एंगल, ये मान लो कि मैंने पी को एंगल सेलेक्ट किया तो एक एंगल या यहाँ बनेगा और एक एंगल यहाँ बनेगा। अब बात आती है कि सर किसको लिया जाए, यहाँ पे तो दो ही एंगल दिख रहा है, एक तो ये टू है और एक थ्री है एडजेसेंट एंगल। तो एडजेसेंट एंगल हमेशा क्या होता है, बिल्कुल पास का। तो पास का या तो ये पी और एस को ले लो या पी या क्यू को ले लो, क्लियर है। तो मैं क्या करता हूं, मैं पी और क्यू को ले लेता हूं। किसको, मैं पी और क्यू को ले लेता हूं। मैंने पी और क्यू को ले लिया एडजेसेंट एंगल, ठीक है। मान लो कि पी जितना है, मान लो कि पी है टू, क्लियर है, और ये क्यू कितना है थ्री। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री, ओके, ये क्या लिखा हुआ है, क्यू जो है वो कितना है थ्री, टू रेशियो। और जब भी रेशियो का प्रॉब्लम हो तो जो मैं तरीका बता रहा हूँ वो बिल्कुल रामबाण है, बिल्कुल आ, मतलब ऐसा बोलो कि ये क्या बोलते, क्या बोलोगे उसको, मतलब ये एकदम तीर निशाने पे जाके लगेगा, जो तरीका बता रहा हूँ वैसे कब बनाना आप। तो जब भी रेशियो का प्रॉब्लम रहे, ठीक है, तो आपको क्या कर लेना है, एक्स लगा लेना है। तो ये टू एक्स हो गया और ये थ्री एक्स हो गया, टू एक्स और थ्री एक्स, क्योंकि एडजेसेंट एंगल का रेशियो, रेशियो जब भी रहता है ये हमेशा कैसा रहता है, बिल्कुल सिंप्लीफाई, सिंप्लीफाइड रहता है, बिल्कुल तोड़ा हुआ है। टू बाई थ्री को अब देखो, ये टू बाई थ्री को अब आप क्या ही काट लोगे, ऊपर और नीचे डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर को काट सकता है क्या, तो नहीं काट सकता है ना। ये कहीं ना कहीं ये कैसे आया होगा, टू रेशियो थ्री कैसे आया होगा, ये किसी ना किसी से कट के आया होगा, किसी ना किसी से कट पीट के लास्ट में बचा होगा ना, तो वैसे आया होगा। समझ में आया, इसलिए इसका नाम क्या दिया गया है ना, रेशियो दिया गया, ठीक है। तो जब भी इस तरह का प्रॉब्लम दे तो देखो इस प्रॉब्लम में क्या क्या हमने सीखा, एडजेसेंट एंगल के बारे में सीखा, पैरेललोग्राम सीखा, और साथ में ये जब रेशियो दिया रहता है तो क्या करते हैं, एक्स एक्स लगा लेते हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, अब जो बातें बताने जा रहा हूँ, अब कह रहा है कि determine the measure of angle, each angle, जो अब जो जो मतलब जित सारे एंगल बताने हैं, ये पी क्यू आर एस सभी के सभी एंगल बताने हैं। तो ध्यान से देखना, ये टू एक्स है ना, तो इसके ठीक ये पी के अपोजिट में कौन है, आर है। पी के अपोजिट में कौन है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूँ, कलर चेंज करूँ कि नहीं करूँ, चलो नहीं करूँगा चेंज, ओके, कलर चेंज नहीं करूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इधर उधर होता है। ओके देखो टू एक्स है तो इस तो इस P, इस टू एक्स यानी कि P angle के अपोजिट एंगल बराबर होता है, ये पैरेललोग्राम का नियम है। ये टू एक्स ये भी हो जाएगा, ये थ्री एक्स है ना यहाँ पे, तो इस थ्री एक्स का ये अपोजिट एस जो है, एंगल एस जो है अपोजिट होता है, तो ये क्या हो जाएगा थ्री एक्स। बातें समझ में आई? मैंने क्या कहा कि पैरेललोग्राम जैसे ही माइंड के अंदर में आएगा तो आपके माइंड में क्या क्या आएगा कि अपोजिट एंगल, यानी कि एंगल पी का अपोजिट कौन है, एंगल are, तो अपोजिट एंगल बराबर होता है। एंगल क्यू का अपोजिट क्या होता है, एंगल एस, अपोजिट एंगल बराबर होता है, ठीक है, क्लियर हुआ। और अपोजिट साइड भी, ये पी क्यू इक्वल होगा एस आर के और एस पी इक्वल होगा एस क्यू के, ठीक है, सॉरी आर क्यू के, ठीक है। तो ऐसे चलता है। तो इसमें तो हमें एंगल एंगल दिया हुआ है, तो यह रेशियो में तो मैंने एक्स एक्स लगा लिया, तो इससे मुझे पता चल गया कि अगर ये टू एक्स है तो ये अपोजिट में बराबर होता है तो ये भी टू एक्स होगा, ये थ्री एक्स है तो ये इसका अपोजिट एंगल एस है तो ये थ्री एक्स बराबर होगा, तो यहाँ भी थ्री एक्स हमने लिख लिया। अब चलते हैं मुद्दे पे। अब ये इतना तो मैंने पिक्चर समझाया और क्वेश्चन समझाने में इतना टाइम लगाया, ओके। अब चलते हैं बनाते हैं। चलो देखो जरा यहाँ पे क्या क्या लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग क्या कि हम लोग को पता है ना कि सभी एंगल को ऐड करने से कितना हो जाएगा, सभी एंगल को ऐड करने से क्या हो जाएगा 360 डिग्री। तो लिख लेते हैं angle P plus angle Q plus angle R plus, थोड़ा सा राइटिंग इधर उधर होगा मेरे बच्चे तो थोड़ा सा यथा अर्थात नहीं ले लेना है। Angle P plus angle Q plus angle R plus angle क्या, एस, एंगल एस, ठीक है, एंगल एस, ठीक है। अब देखो एंगल पी कितना इक्वल टू है ना, ये सबको ऐड करोगे, करोगे तो कितना आ जाएगा 360 डिग्री, ठीक है। एंगल पी कितना दिया हुआ है, एंगल पी दिया हुआ है टू एक्स, तो यहाँ लिख देता हूँ टू एक्स। इसके नीचे एंगल की, एंगल क्यू कितना है थ्री एक्स, तो मैंने लिख देता हूँ यहाँ पे थ्री एक्स, ठीक है। प्लस एंगल आर कितना है, एंगल आर कितना है, एंगल आर है टू एक्स, यहाँ लिख देता हूँ two x. Plus angle S कितना है, एंगल एस कितना है थ्री एक्स, तो यहाँ लिख देता हूँ three x equal to three hundred sixty degree. ये हो गया। तो कोई देखो बेटा, angle P equal to two x, angle Q equal to three x, angle R equal to two x, angle S equal to three x, इतनी बातें समझ में आई, ठीक है, क्लियर हुआ, ये बातें समझ में आई। इससे पहले भी और भी हम लोग चाहें तो कुछ कुछ और भी चीज़ें लिख सकते हैं। तो देखो और भी चीज़ें मैं लिख के बताता हूँ, क्योंकि आपके हो सकता है, आ, ये बेसिक्स का पार्ट है तो थोड़ा सा हो सकता है आपके टीचर जो है थोड़ा सा आपको ऑब्जेक्शन करे कि ऐसे नहीं ऐसे, ठीक है। चलो इसकी और भी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको कंटिन्यू करके बताता हूँ। देखो बेटा यहाँ पे है ना, यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि angle P, angle P equal to angle R, angle P equal to angle R, ठीक है, इक्वल टू टू एक्स। कितना, angle P equal to angle R equal to two x, यानी कि क्या हुआ, यानी कि क्या हुआ, ये कैसे इक्वल हो रहा है, एंगल पी एंगल आर के कैसे इक्वल हुआ है, अपोजिट, अपोजिट एंगल से। किसके कारण, अपोजिट एंगल से। अब देखो एंगल पी एंगल आर के इक्वल, अब angle three sorry angle Q angle S के आर इक्वल, यहाँ पे लिख रहा हूँ एंगल क्यू जो है वो इक्वल हो जाएगा कि, किसके, एंगल एस के इक्वल। तो ये, ये सब में नहीं होता है, ये केवल पैरेललोग्राम के ही बातें अभी चल रही है उसी में है। तो कितना बेटा, कितना थ्री एक्स हो जाएगा, क्योंकि एंगल क्यू जो है एंगल एस के इक्वल है इसलिए थ्री एक्स हो गया। ये भी कैसे हो गया, अपोजिट से, O double P O S I T E, opposite angle, opposite angle से, ओके। अब, अब क्या हो जाएगा आपका, अब यहाँ पे अब एक एक चीज आप जान गए ना कि एंगल पी भी कितना है टू एक्स और एंगल आर भी कितना है टू एक्स, यानी कि अब यहाँ पे एक एक चीज आप जान जाओ कि एंगल पी जो है वो कितना है टू एक्स है, है ना, और एंगल देखो एंगल आर भी कितना है मेरा टू एक्स है, ओके। अब यहाँ पे एंगल क्यू जो है मेरा ये भी कितना है थ्री एक्स है, है ना, और एंगल S जो है वो भी कितना है, थ्री एक्स है। क्लियर हुआ? इसलिए मैंने ये पहले ही ये सब लिख दिया कि कैसे कैसे ये इक्वल हो रहा है, क्योंकि अब आपको टीचर हो सकता है पूछ सकते हैं कि कैसे इक्वल हो। आप बताना कि पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल एंगल सेम होता है, इसलिए ये पी और आर इक्वल हो गया। इस, और यहाँ पे एक एक को मैंने दिखा दिया, ठीक है। अब चलो इतना लिखने के बाद अब क्या करना है, अब हमें सबको ऐड करना है। तो अब हमें लिख लेते हैं यहाँ पे क्या, angle P plus angle P plus angle Q plus angle R plus angle S equal to 360 degree, ये हमने लिख लिया। एंगल P कितना है मेरा, एंगल P कितना है बोलो जरा, एंगल P दिया हुआ है मेरा टू एक्स, देखो यहाँ पे लिख लेता हूँ two x plus angle Q कितना दिया हुआ है three x plus angle R कितना दिया हुआ है, एंगल are to x, ध्यान से देखना, angle R two x, okay, plus angle S कितना दिया है three x equal to three hundred sixty degree हो गया। अब सबको ऐड करो, देखो two x plus three x सभी प्लस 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 में है और सभी में एक्स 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 लगा हुआ है, तो कितना हो जाएगा टू प्लस थ्री फाइव है ना, अब five plus two seven, seven plus three ten, कितना हो जाएगा ten x, ten x equal to three hundred sixty degree, ten x equal to क्या हो गया थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री, तीन सौ साठ डिग्री हो गया। अब मैं यहाँ एक लाइन खींच रहा हूँ, इधर मैं बनाऊंगा, आप लोग इसके मेरे पास जगह नहीं है नीचे नीचे का बनाने का, आप लोग नीचे नीचे ही बनाओगे है ना, मेरे पास जगह यहाँ बचा है तो मैं यहाँ बना रहा हूँ, ओके ठीक है। चलो देखो जरा, तो x का ये क्या है, कॉफिशिएंट है, कॉफिशिएंट इक्वल के इधर आता है तो नीचे आ जाता है, ओके। तो x equal to क्या हो जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी बाई टेन, ठीक है। तो ये एक जीरो से ये एक जीरो उड़ा दो, तो x equal to क्या हो गया, x equal to आ गया thirty six degree, x equal, अब x equal to मिल गया मुझे थर्टी सिक्स डिग्री। अब चलो एंगल P क्या माने हो टू एक्स, अब ध्यान से देखना एंगल P क्या माने थे टू एक्स, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हो जाएगा टू मल्टीप्लाई x का वैल्यू क्या आया है थर्टी सिक्स, तो यहाँ थर्टी सिक्स लिखने वाले हैं। तो टू मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व का टू कैरी वन, और थ्री टू जा सिक्स, सिक्स प्लस वन कितना सेवन, यानी कि सेवेंटी टू डिग्री, यानी कि एंगल P कितना आया सेवेंटी टू डिग्री, ओके। अब चलो अब तो एक लाइन और खींचता हूँ, इधर मैं बनाता हूँ, एंगल P निकल गया, अब एंगल R निकाल लेते हैं। तो एंगल R देखो, एंगल R इक्वल टू क्या है, ये भी तो टू एक्स ही है क्योंकि इक्वल था, तो क्या हो जाएगा टू मल्टीप्लाई ये भी क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, तो क्या हो जाएगा सेवेंटी टू डिग्री, ये भी आएगा, ओके। उसी तरह से एंगल P, angle R, अब angle Q, angle Q equal to क्या है थ्री एक्स, तो क्या हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स, x का वैल्यू रख देना है, तो कितना हो जाएगा सिक्स थ्री जा एटीन, कैरी वन, थ्री थ्री जा nine, nine plus one ten, one zero ten, one hundred eight degree, ठीक है। अब चलो एक लाइन और खींच लेता हूँ, मेरे पास जगह नहीं इसलिए लाइन खींच रहा हूँ। एंगल क्यू निकल गया, ये वाला एंगल क्यू, एंगल एस भी निकाल लेते हैं। ये क्या है, एंगल एस इक्वल टू क्या हो जाए, ये भी लिखा हुआ है थ्री एक्स, तो क्या हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स, ओके। तो क्या हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स, इसका मतलब ये भी कितना वन हंड्रेड एट डिग्री, कितना वन हंड्रेड एट डिग्री, कितना डिग्री, एक मिनट, हाँ वन हंड्रेड एट डिग्री। अब देखो ध्यान से, एंगल पी निकल गया, एंगल आर निकल गया, एंगल क्यू निकल गया और एंगल एस निकल गया, ये सभी एंगल निकल गए ना, तो हमारा क्या हो गया, ये आंसर हो गया। हमारा क्या हो गया, यही आंसर हो गया। इसका मतलब 72 डिग्री, 108 डिग्री, फिर 72 डिग्री, 108 डिग्री, क्लियर है, ये सबका आंसर निकल गया। तो इस तरह से हमारा बनाने का क्या होगा, अप्रोच होगा, क्लियर है। एक एंगल यहाँ निकला, एक एंगल यहाँ निकला और एक एंगल यहाँ निकला और एक एंगल यहाँ निकला, ठीक है, ये हमारा अप्रोच है। तो बेटा अगर समझ में आया हो तो ज़रूर लाइक कर देना। चलो चौथा नंबर कॉन्सेप्ट पे आते हैं। चौथा नंबर प्रॉब्लम पे कह रहा है कि one angle of a quadrilateral. देखो इससे पहले नाम लिखा था पैरेललोग्राम, अभी क्या फिर से नाम लिख दिया क्वाड्रिलेटरल, फिर से वही पहला क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन पे जैसा हो गया। कह रहा है कि क्वाड्रिलेटरल का एक एंगल जो है इज अ राइट एंगल, कैसा है, राइट एंगल। अब राइट एंगल जैसे ही बोला तो राइट एंगल ये तो लिखा हुआ है राइट एंगल, राइट एंगल मतलब क्या होता है 90 डिग्री, ये तो आपको पता है, है ना, ठीक है। आगे राइट एंगल तो इंग्लिश में लिखा रहेगा, हिंदी में क्या लिखा रहेगा, समकोण। समकोण क्या होता है 90 डिग्री, है ना। तो कह रहे हैं कि एक क्वाड्रिलेटरल है जिसमें एक एंगल जो है वो 90 डिग्री का है, राइट एंगल है, and remaining three angle are in the ratio, और बाकी जो तीन एंगल है वो रेशियो के फॉर्म में है, two ratio three ratio four. तो determine the measure of each of them, ठीक है। चलो मैं एक क्वाड्रिलेटरल बना ही लेता हूँ, ठीक है। ये देखो मैं एक क्वाड्रिलेटरल, कैसा भी हो सकता है क्वाड्रिलेटरल, है ना, क्वाड्रिलेटरल आपका कैसा भी हो सकता है। चलो चार, बस फोर साइड होना चाहिए, one two three four, four sides होने चाहिए। अब देखो जरा क्या क्या, अब देखो जरा क्या क्या दिया हुआ है। एक जो एंगल है वो राइट एंगल है। अब राइट एंगल है तो थोड़ा राइट एंगल जैसा मुझे दिखाना पड़ेगा, ओके। एक एंगल जो है वो कैसा है, राइट एंगल है, कैसा है, राइट एंगल। तो देखो जरा मैं यहाँ से यूँ पकड़ के और बिल्कुल इसको ऐसे सीधा कर देता हूँ, तो मान लो कि यहाँ पे 90 डिग्री बन रहा है राइट एंगल, ठीक है, हो गया। और जो बाकी जो थ्री एंगल है रिमेनिंग, बचा हुआ जो तीन एंगल है, टोटल कितने एंगल बनते हैं, चार, एक यहाँ, एक यहाँ, दो, और ये तीसरा यहाँ, और चौथा ये 90 डिग्री बना हुआ है।
तो कह रहा है कि एक तो 90 राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री बन रहा है और जो बाकी तीन एंगल है उनका ratio two ratio three ratio four. तो चलो यहाँ मैं टू और यहाँ पे थ्री और यहाँ पे क्या लिखता हूँ फोर। अब मैंने कहा कि जब भी रेशियो दिया रहेगा, जब भी रेशियो टाइप से दिया रहेगा तो आपको क्या लगाना है एक्स। तो मैंने लगा दिया एक्स, यहाँ लगा दिया एक्स और फोर में भी क्या लगा दिया एक्स। ऐसा पिक्चर आपको बनाना है क्या? हाँ बिल्कुल। इसको नाम दे देते हैं ए, आ, चलो इसको भी, इसको नाम देते हैं ए बी सी डी, है ना, ए बी सी और ये रहा डी। चलो फिर से नाम दे दिया। अब यहाँ पे फटाफट से हम लोग सॉल्यूशन पे आते हैं। सॉल्यूशन पे फटाफट से देखो क्या हम लोग को पता है ना। अब चलो एक एक चीज़ को लिखते हैं। एंगल ए कितना है, देखो एंगल ए कितना दिया हुआ है टू एक्स, एंगल बी कितना दिया हुआ है थ्री एक्स, देखते जाओ, सॉरी एंगल बी कितना है नाइन्टी, सॉरी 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 बच्चों की लेगी जान क्या, ओके एंगल बी कितना दिया हुआ है नाइन्टी डिग्री, एंगल सी कितना दिया हुआ है, एंगल सी दिया हुआ है आपका फोर एक्स, और एंगल डी कितना दिया हुआ है, एंगल डी दिया हुआ है थ्री एक्स। देखो एंगल डी कितना थ्री एक्स। चलो ये हो गया। अब चलो अब फटाफट से हम लोग को फिर से वही फॉर्मूला लगाना है, सभी इंटरनल एंगल का सम 360 होता है ऐसे करके। तो क्या लिख ले हम लोग, यहाँ पे लिख लेते हैं क्या, एंगल ए, क्या लिख लेते हैं यहाँ पे, angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal to 360 degree. Angle A का वैल्यू क्या है टू एक्स, क्या है टू एक्स, तो टू एक्स लिख लिया, प्लस बी का वैल्यू क्या है 90 डिग्री, तो मैंने लिख लिया 90 डिग्री। एंगल सी का क्या है फोर एक्स, यहाँ लिख लिया मैंने four x, plus angle D का क्या है थ्री एक्स, यहाँ लिख लिया मैंने three x equal to three hundred sixty degree. ये हो गया। अब देखो ये, अब ध्यान से देखो, ये टू एक्स है, ये फोर एक्स है, ये थ्री एक्स है। देखो एक्स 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 ये सब में आपका वेरिएबल एक लगा हुआ है, एक चर राशि है, लेकिन ये 90 डिग्री में किसी तरह का चर नहीं है। चर मतलब क्या होता है वेरिएबल, ओके, जो एक्स एक्स लगा ना उसको वेरिएबल बोलते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में चर बोलते हैं। तो देखो ये 90 डिग्री में जो है ये किसी तरह का कोई वेरिएबल नहीं है, तो क्या करते हैं 90 को हम लोग इधर भेज देते हैं, किधर, इधर, और बाकी इन तीनों को, ये थ्री एक्स, फोर एक्स और टू एक्स, ये सभी प्लस में है ना। थ्री एक्स कैसा नंबर है पॉजिटिव, फोर एक्स कैसा है पॉजिटिव, और ये टू एक्स कैसा है पॉजिटिव। यहाँ कुछ भी साइन नहीं है, इसका मतलब ये कैसा नंबर है पॉजिटिव है। ये तो यानी कि ये जो वेरिएबल जितने भी हैं उसको ऐड कर देते हैं और 90 को उधर भेज देते हैं। तो चलो कर देते हैं। तो टू एक्स इसको लिख लेते हैं अच्छे से, two x plus four x plus three x equal to, अब ये तीनों को और ये 90 को उधर भेजना तो 90 प्लस में इक्वल के इधर आएगा तो माइनस में, इधर में इधर साइड में क्या है 360 तो पहले से है, ये इधर आया तो क्या हो जाएगा 90 डिग्री, घट गया, माइनस का साइन हो गया। अब चलो टू एक्स फोर एक्स और थ्री एक्स को ऐड करो तो टू प्लस फोर कितना हो जाएगा सिक्स, और सिक्स प्लस थ्री क्या हो जाएगा नाइन एक्स, ये हो गया नाइन एक्स। अब थ्री सिक्सटी में से नाइन्टी चला गया तो जीरो में से जीरो गया तो जीरो, ओके। अब ये क्या बन गया, सिक्स में से नाइन तो नहीं जाएगा तो बाजू वाले से लिया तो बन गया क्या सिक्सटीन, ठीक है, बाजू वाले से लिया तो क्या बन गया सिक्सटीन। अब सिक्सटीन में से नाइन को घटाओ तो छः ऐसे चला गया, ठीक है, और बच गया आपका टेन, और टेन में से थ्री गया तो कितना बन गया सेवन, ठीक है, कितना बन जाएगा सेवन, तो ये रहा सेवन, ओके। और यह क्या बन गया टू, ये थ्री था तो ये टू बन गया तो टू सेवेंटी आ गया, टू सेवन जीरो, ठीक है। अब देखो x का ये क्या है कॉफिशिएंट है, तो x equal to क्या हो जाएगा 270, और इक्वल एक कॉफिशिएंट जब इक्वल के इधर आता है तो कहाँ चला जाता है डिनोमिनेटर में नीचे। अब ये इसको काट रहा है नाइन के टेबल से, ओके, कैसे काट रहा है नाइन के टेबल से, ठीक है। <clears throat> तो नाइन वन जा और नाइन कितने जा, नाइन थ्री जा, तो ये हो गया थर्टी डिग्री। तो x equal to कितना आ गया यहाँ पे, x equal to अपना आ गया थर्टी डिग्री, कितना आ गया x equal to thirty degree, समझ में आया। अब चलो thirty, x equal to thirty degree आया, अब यहाँ से शुरू होगा गेम, ठीक है, यहाँ से शुरू होगा आपका गेम। चलो a equal to क्या है टू एक्स। अब x की जो वैल्यू आई है, अब हर जगह में जहां जहां x x x मैंने मा, माना है उसको आपको लिखते जाना है। चलो अब क्योंकि हर एक एंगल अब बताना है, ठीक है, तो एंगल a equal to हमने माना है क्या टू एक्स, ठीक है, इसका मतलब क्या हो जाएगा टू मल्टीप्लाई x का वैल्यू क्या है थर्टी डिग्री, तो कितना हो जाएगा थर्टी टू जा सिक्सटी डिग्री, क्लियर हो जाएगा थर्टी टू जा सिक्सटी डिग्री, ओके। अब चलो एंगल बी मेरा क्या है, एंगल बी मेरा तो दिया हुआ है 90 डिग्री, उसको कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब चलो एंगल सी मेरा क्या है फोर एक्स, एंगल सी मेरा क्या है फोर एक्स, तो एंगल सी क्या हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई जो आया है थर्टी डिग्री, यहाँ पे करो थर्टी डिग्री, तो कितना हो जाएगा फोर थ्री जा twelve, one hundred twenty degree, clear है, one hundred twenty degree, angle C आ गया वन ट्वेंटी डिग्री, ओके। अब इधर जगह नहीं है, मैं इधर बना रहा हूँ। अब एक और निकालना है, कौन, angle A, angle B, angle C और एक और एंगल डी।
Angle D equal to कितना दिया हुआ है, है ना, three x. Angle D equal to कितना है, थ्री एक्स। तो कौन कौन, थ्री मल्टीप्लाई थर्टी डिग्री और थ्री इंटू थर्टी कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन्टी डिग्री। ओके, तो कितना हो गया, नाइन्टी डिग्री। ये सभी के सभी क्या हो गए आपके आंसर हो गए, बुक से मैच करा लेना। तो आपका क्या क्या दिया होगा, एक ये सिक्सटी डिग्री आंसर दिया है होगा बुक में, और एक वन हंड्रेड ट्वेंटी, क्योंकि यही तीनों का बोल रहा था निकालने के लिए, ठीक है। अब एक नाइन्टी डिग्री आपका दिया होगा, ठीक है, ये तीन एंगल, क्योंकि ये तो पहले से एंगल बी तो पहले से दे रखा था कि नाइन्टी डिग्री है। ओके, तो ये हो गया, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों। ओके, ठीक है, ठीक है। अब चलो क्वेश्चन नंबर फोर हो गया, अब क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। मेरे प्यारे प्यारे टमाटर, यदि आपको मेरा ये प्रयास समझ में आ रहा है, यदि जो पढ़ा रहा हूँ वो आपके दिमाग में एकदम प्रिंट हो जा रहा है, बन रहा है, तो लाइक तो कर ही देना, जाना मत कहीं छोड़ के। ओके, चलो पांचवा नंबर कह रहा है कि एंगल्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल। देखो फिर से क्वाड्रिलेटरल का नाम ले लिया, फिर से रेशियो आ गया, one ratio two ratio three ratio four, determine the measure of all the angle. ठीक है, चलो मैं एक क्वाड्रिलेटरल यहाँ बना लेता हूँ। ठीक है, एक मैंने क्या बना लिया, एक क्वाड्रिलेटरल बना लिया, बना लिया क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, अब कह रहा है मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ, मैंने नाम दे दिया पी क्यू और ये आर और ये एस। ठीक है, तो ये पी जो है ये है आपका क्या, वन, ठीक है, और क्यू ये है आपका टू, और आर ये है आपका थ्री, और ये एस ये है आपका फोर, क्योंकि वन टू थ्री फोर ऐसे लिखा हुआ है। अब एक्स एक्स सब में लगा देते हैं तो क्या हो जाएगा, वन एक्स, ये हो जाएगा टू एक्स, और ये हो जाएगा थ्री एक्स, और ये हो जाएगा four x. One x two x क्या क्या हो जाएगा, one x two x three x four x. ठीक है, ये क्वाड्रिलेटरल हो गया। तो हम लोग जब भी रेशियो ऐसे दिया रहता है तो क्या हो जाता है, एंगल कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे हम लोग अब फटाफट से लिख लेते हैं सॉल्यूशन में क्या, कि एंगल P equal to क्या हुआ है, one x, one into x, one x. अब देखो वन एक्स को आप क्या लिखोगे, angle P equal to x केवल वन एक्स, तो एंगल P क्या हो जाएगा, केवल एक्स। समझ में आया, ये याद रहे आपको कि वन, अब जरूरी नहीं है वन, वन को ये समेट लिया, अपने अंदर में समाहित कर लिया, क्लियर है। वन मल्टीप्लाई एक्स तो वो एक्स ही रह जाएगा, तो याद रहे क्या हो जाएगा एक्स, ये पी हो गया। ठीक है, अब चलते हैं एंगल क्यू। अब जो जो दिया आप पिक्चर में लिखे हो वहाँ पिक्चर में बनाए हो वो लिख लो। एंगल क्यू इक्वल टू कर लिया टू एक्स, और एंगल आर इक्वल टू ये हो जाएगा थ्री एक्स और एंगल एस इक्वल टू क्या हो जाएगा? फोर एक्स, ठीक है, क्लियर हो गया। तो x, two x, three x, four x ये हो गया। अब चलो, अब आपको पता है कि सभी एंगल का सम क्या होता है 360, क्योंकि क्या कह रहा है कि determine the measure of all the angle, चारों के चारों एंगल को आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं क्या, angle P plus angle Q plus angle R plus angle S equal to 360 degree, ये हो गया। एंगल P कितना है, x, ये वाला वन एक्स लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, नहीं लिखेंगे, ओके नो प्रॉब्लम। चलो तो x हो जाएगा P और एंगल Q, Q कितना है टू एक्स, तो यहाँ लिख दिया टू एक्स। एंगल R कितना है, एंगल R कितना है थ्री एक्स, क्लियर है, तो यहाँ लिख दिया, ठीक उसके नीचे नीचे वैल्यू लिखते जाना है। प्लस एंगल S कितना है फोर एक्स, एंगल X कितना है four x equal to three hundred sixty degree. अब देखो x, two x, three x, four x, चार और तीन सात, सात और दो नौ, नौ एक दस, ठीक है, तो कितना हो जाएगा टेन एक्स हो गया equal to three hundred sixty degree. देखो ये सभी के सभी क्यों ऐड हो गया, क्योंकि सभी में वेरिएबल जुड़ा हुआ है, four x, three x, two x और सभी प्लस में दिए हुए हैं। ये इसके बाद x plus two x plus three x plus four x, तभी ये सब के सब एक बॉक्स में जमा हो गए, इकट्ठा हो गए, तो टेन एक्स बन गए। ओके, अब चलो, अब क्या बताया था मैं, अब मैं बताया था क्या कि जब भी आपका ऐसे आ जाए तो x का एक टेन क्या हो गया कॉफिशिएंट, तो कॉफिशिएंट को इक्वल के उधर ले जाते हैं तो क्या हो जाता है, क्या, क्या हो जाता है डिनोमिनेटर में, तो ये नीचे में टेन आ गया, तो ये जीरो से ये वाला जीरो उड़ा दो, खत्म हो गया, कट गया। तो x इक्वल टू क्या बन गया, x इक्वल टू फिर से बच गया thirty six degree, x equal to क्या बच गया थर्टी सिक्स डिग्री। अब फटाफट से एंगल P क्या है, अब आपको x की वैल्यू रख रख के सबको निकाल लेना है। एंगल P क्या माने थे, x, है ना, तो कितना आ जाएगा ये थर्टी सिक्स डिग्री। ओके, अब एंगल Q क्या माने थे, एंगल Q था आपका टू एक्स, तो क्या हो जाएगा टू मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स, है ना, इसका मतलब कितना आ जाएगा सेवेंटी टू डिग्री। कितना degree, seventy two degree. Angle Q क्या आ गया सेवेंटी टू डिग्री। ओके, अब इधर मैं चलता हूँ, एक और लाइन यहाँ ड्रॉ कर लेता हूँ। आप नीचे नीचे बनाते जाना, ऐसे मेरी तरह ऐसे नहीं करना, ओके, क्योंकि यहाँ जगह नहीं रहता है बेटा स्लाइड में, इसलिए मैं ऐसे बना देता हूँ। ओके, चलो, तो एंगल Q हो गया। अब एंगल R, एंगल R क्या माने थे थ्री एक्स, एंगल R क्या माने थे थ्री एक्स, तो क्या हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स आया है। अब देखो सिक्स थ्री जा एटीन, कैरी वन, थ्री थ्री जा nine, nine plus one ten, one hundred eight degree, कितना one hundred eight degree. Okay, angle R हो गया। अब angle P Q R angle S, angle S equal to क्या है माने है फोर एक्स। देखो एंगल एस इक्वल टू क्या है फोर एक्स, तो अब एक्स की वैल्यू डाल के मल्टीप्लाई करना है, तो फोर मल्टीप्लाई एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, अब मल्टीप्लाई करो, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, छः चौके चौबीस का चार हाथ में दो, और फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू कितना? Fourteen, one hundred forty four degree. Clear है? तो देखो कौन कौन सा आंसर आया, एक ये आंसर आया, एक ये आया वन फोर्टी फोर, और एक थर्टी सिक्स डिग्री आया, और एक सेवेंटी टू डिग्री। मैंने चार में टिक लगा दिए हैं, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आंसर। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, एक थम्स अप हो जाए, एक लाइक हो जाए और एक प्यारा सा कमेंट लिख देना जरूर, और ब-, वीडियो को शेयर कर देना अपने बच्चों के साथ में। तो चलो फटाफट से क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया, अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स ये रहा, कह रहा है कि adjacent angle of a parallelogram are x degree and x plus twenty degree. देखो फिर से यहाँ पे क्या नाम लिखा, इस बार पैरेललोग्राम नाम लिख लिया, और क्या एडजेसेंट एंगल, एडजेसेंट एंगल बताया था ना इससे ठीक पहले वाले क्वेश्चन में, है ना, एडजेसेंट एंगल क्या होता है। तो देखो मैं यहाँ पे पैरेललोग्राम एक बना रहा हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है। मैं यहाँ पे एक पैरेललोग्राम बना रहा हूँ, आप लोग केवल ध्यान से देखना है कि क्या कॉन्सेप्ट है उसका, ठीक है। ये रहा पैरेललोग्राम, मैं इसका नाम दे देता हूँ ए बी सी, और इसी तरह से आप अपनी कॉपी में बनाना, ठीक है। एडजेसेंट एंगल मैंने क्या बताया था कि अगर यहाँ पे इस एंगल को हम लोग लेते हैं तो इससे कौन-कौन एंगल कनेक्टिंग है, डी एक कनेक्टिंग है और बी कनेक्टिंग है, सी जो है इस एंगल से दूर है, है ना, क्योंकि इससे ये कनेक्ट है, इससे ये कनेक्ट है, लेकिन ये सी नहीं है, तो सी जो है वो क्या है, एडजेसेंट एंगल नहीं है। तो एडजेसेंट एंगल कौन, या तो डी या तो बी, क्लियर है, है ना। दोनों, दोनों है एडजेसेंट एंगल, लेकिन हमें तो दो को वैल्यू दिया है, एक एक्स डिग्री दिया है और एक्स प्लस ट्वेंटी डिग्री दिया है। तो चलो, तो ए और एंगल बी क्या हो जाएगा, मान लेते हैं ये दिया है आपका एक्स डिग्री और ये दे रखा है आपका एक्स प्लस ट्वेंटी डिग्री। इतनी बातें समझ में आई। अब मैंने पैरेललोग्राम में क्या बताया है कि जैसे ही पैरेललोग्राम नाम आएगा तो आपको क्या सोच-, समझ में आ जाना चाहिए कि अपोजिट एंगल क्या होता है, बराबर होता है। अगर ये एक्स डिग्री है ए, तो इसका अपोजिट कौन है, सी, तो ये भी एक्स डिग्री हो जाएगा। ये बी है एक्स प्लस ट्वेंटी डिग्री, तो बी का अपोजिट कौन है, डी, तो ये भी क्या हो जाएगा, x plus twenty degree. Clear है बातें? हाँ सर, बातें तो क्लियर हो गई, अपोजिट एंगल इक्वल हो गया, ठीक है। अब चलो यहाँ पे ये तो पिक्चर से हमने एक एक चीज़ें मैंने बता दिया। अब फटाफट से हम लोग देखते हैं सॉल्यूशन पे, ठीक है। सॉल्यूशन में हम लोग देख लेते हैं क्या कि, आ, क्या क्या एंगल दिया। तो चलो मान लेते हैं angle A equal to x degree, मान लेते हैं यहाँ पे angle A equal to x degree, और लिख लेते हैं एंगल बी इक्वल टू क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस ट्वेंटी डिग्री। ये दो चीज़ हमने लिख लिया, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अब हम लोग ये लिख सकते हैं ना कि एंगल ए जो है वो इक्वल है किसके, एंगल सी के, एंगल सी के। एक एंगल ए जो है वो किसके इक्वल इक्वल है? एंगल सी के इक्वल है। तो इसका मतलब ये किससे इक्वल हुआ, कितना इक्वल हो जाएगा? एक मिनट रुको जरा, ये कितने के इक्वल हो जाएगा? तो एंगल ए एंगल सी के इक्वल, और कितना डिग्री हो जाएगा? एक्स डिग्री। ये किससे हुआ, कौन से नियम से? ये अपोजिट, किससे? अपोजिट एंगल, क्योंकि पैरेललोग्राम में, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि पैरेललोग्राम है, क्वाड्रिलेटरल ऐसा कुछ नहीं लिखा, पैरेललोग्राम बोलता है, है ना, ठीक है, समांतर चतुर्भुज जिसको, तो अपोजिट एंगल से हो गया ये। ओके, अब क्या, अब एंगल बी को चल लेते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं ना, एंगल बी जो है वो इक्वल हो जाएगा किसके? एंगल डी के, एंगल डी के, और कितना हो जाएगा? X plus twenty degree, x plus twenty degree. तो ये भी किस नियम को फॉलो करके हुआ? अपोजिट, किस नियम को? अपोजिट एंगल के नियम से। किस एंगल के नियम से? अपोजिट एंगल के नियम से। ओके, तो इसका मतलब एंगल ए एक्स डिग्री, तो एंगल सी भी कितना? एक्स डिग्री, ठीक है। अब चलो, अब एक एक चीज़ों को यहाँ पे आप बारीकी से अब लिख सकते हो, है ना। चलो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ angle A equal to X degree और एंगल, अ, सी इक्वल टू भी एक्स डिग्री, और एंगल यहाँ पे B equal to X plus twenty degree, देखते चलना, और एंगल डी इक्वल टू ये भी कितना? X plus twenty degree, X plus twenty degree. ये हो गया, ये चारों को हमने लिख लिया। और यहाँ पे बताया मैंने कि क्यों आखिर इक्वल हुआ ये, मैं ना ये अपोजिट एंगल अपोजिट एंगल बताया क्योंकि पैरेललोग्राम का अपोजिट एंगल इक्वल होता है, और ये मैंने ऐसे कुछ बना लिया, ठीक है। अब यहाँ के बाद ये लिखने के बाद अब क्या करते हैं, अब बनाते चलते हैं इधर में। आप लोग कॉपी अच्छे से बनाना। चलो हम लोग को क्या पता है, हम लोग को निकालना है कि ईच एंगल, अब जितना भी एंगल है चारों के चारों एंगल हम लोग को लिखना है। चलो तो ईच एंगल फटाफट से चलते हैं, क्या यहाँ पे लिख लेते हैं, चारों एंगल ऐड कर लेते हैं। तो angle A plus angle B plus angle C plus angle D, ठीक है, प्लस का साइन है ये। एंगल डी इक्वल टू कितना होता है? 360 डिग्री, 360 के बराबर। एंगल ए कितना है? एक्स डिग्री, तो लिख लेते हैं एक्स डिग्री। एंगल बी कितना है? एंगल बी है एक्स प्लस ट्वेंटी डिग्री, तो यहाँ लिख लेते हैं X plus twenty degree plus angle C कितना है? एक्स डिग्री, तो ये रहा एक्स डिग्री। एंगल डी कितना है? एक्स प्लस ट्वेंटी डिग्री, तो लिख लेते हैं X plus twenty degree equal to three hundred sixty degree, ठीक है। और जो ब्रैकेट ऐसे ऐसे पहना हुआ था तो ब्रैकेट भी पहना दिए रहो, क्योंकि अगर क्वेश्चन एक्स माइनस ट्वेंटी दे देगा तो वहाँ पे आपका गेम बच जाएगा। तो अभी मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा, उस कॉन्सेप्ट को पकड़ लेना, क्योंकि बहुत बड़ा मिस्टेक बच्चे यहाँ पे कर जाते हैं, ब्लंडर मिस्टेक जिसको बोलते हैं। चलो अब ये हो गया आपका x degree. अब ध्यान से देखो, ये ये ब्रैकेट से आपको अब फ्री करना है, तो देखो साइन साइन का मल्टीप्लाई होके ये बाहर होता है, यानी कि जो ये चिन्ह दिया हुआ है प्लस और x कैसा है अंदर में प्लस, तो प्लस इंटू प्लस तो क्या हो जाएगा प्लस x, अब बाहर आया। अब प्लस प्लस प्लस, देखो अगर माइनस यहाँ रहता तो क्या होता, प्लस माइनस, तो यहाँ माइनस आता, क्लियर है। इसलिए मैंने कहा कि ब्रैकेट से फिर यहाँ पे ब्रैकेट लगा लो। अब जब ब्रैकेट अब तोड़ेंगे तो अब साइन साइन का मल्टीप्लाई कर करके ब्रैकेट तोड़ना है, तो प्लस प्लस तो प्लस, और ये रहा आपका ट्वेंटी डिग्री। उसी तरह से प्लस यहाँ पे एक्स डिग्री हो गया, क्लियर है, प्लस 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 तो प्लस, और ये एक्स प्लस प्लस तो प्लस, और ये रहा twenty degree equal to three hundred sixty degree, है ना। तो ये ब्रैकेट से फ्री कब करते हैं, साइन साइन का मल्टीप्लाई करके तब जाके फ्री करना। अगर वैल्यू गलती से भी x minus twenty दे देगा ना तो क्या हो जाएगा, अगर आप लिख दोगे कि x plus x plus x minus twenty ऐसे करके, तो फिर वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ब्लंडर मिस्टेक होता है साइन का, तो इसलिए पहले से चौकन्ना। तो देखो वेरिएबल को वेरिएबल के साथ रख दो, x x x x, तो कितने x, four x, एक दो तीन चार, चार है ना, तो यहाँ पे लिख दो क्या फोर एक्स। अब नंबर को नंबर के साथ जोड़ दो, ट्वेंटी और ट्वेंटी कितना हो जाएगा फोर्टी, बीस और बीस चालीस, इक्वल टू इधर में क्या चल रहा है three hundred sixty degree, three hundred sixty degree. अब चलो ये फोर्टी को हम लोग एक काम करते हैं इक्वल के इधर लाते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे देखो ये फोर एक्स इक्वल टू क्या लिख लिख सकते हैं थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री, और ये प्लस में है तो इक्वल के इधर जाएगा तो माइनस में फोर्टी, फोर्टी डिग्री, क्लियर है। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, अब यहाँ बनाता हूँ, क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री सिक्सटी में से फोर्टी गया तो कितना बनेगा, थ्री सिक्सटी में से फोर्टी चला गया तो कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। अब x का ये क्या है, फोर जो है कॉफिशिएंट है, तो इक्वल के उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी अब बाई फोर। अब ये कटेगा फोर के टेबल से, ये फोर वन जा और फोर एट जा होता है, ये क्या होता है फोर वन जा फोर एट जा हो गया ये, है ना, ओके। और ये जीरो डाल दो, ठीक है, क्योंकि ये जीरो है, है ना। तो x equal to मेरा क्या आया एट्टी डिग्री, वन नीचे में है कोई मतलब नहीं है, x equal to मेरा क्या आ गया एट्टी डिग्री। अभी आंसर नहीं आया है, अब तो यहाँ से अब ए एंगल ए क्या माने हो x degree, अब ध्यान से अब एक एक एंगल निकल रहा है, एंगल ए क्या माने हो x degree, इसका मतलब कितना डिग्री आ गया एट्टी डिग्री, ठीक है। एंगल सी, अब देखो एंगल ए और एंगल सी बराबर था ना, तो एंगल सी भी एक्स ही है, तो यहाँ पे एंगल सी भी कितना होगा एक्स डिग्री है, इसका मतलब ये भी एट्टी डिग्री आया, ओके। अब चलो एंगल यहाँ पे बी कितना है, एंगल बी जो है वो है आपका एक्स प्लस कितना ट्वेंटी डिग्री, तो कितना x की वैल्यू पे रख दो, x की वैल्यू क्या है? 80, 80 प्लस 20 ऐसा कुछ होगा, 80 प्लस 20 इसका मतलब क्या हो जाएगा? 100, 80 और 20 कितना? 100 हो गया। ओके चलो 100, मैं एक लाइन यहाँ भी खींच लेता हूँ। ओके अब चलो एंगल, एंगल कौन सा है? एंगल डी, एंगल डी भी कितना है? एंगल डी है आपका x प्लस ट्वेंटी, एक्स पर बेटा अगर ये कट जा रहा होगा, अगर नहीं दिखाई दे रहा होगा तो आप मेरी बातों को ध्यान से सुन के लिखना। Angle B, angle, sorry angle twenty, sorry angle D कितना एक्स प्लस ट्वेंटी, तो ये भी कितना हो जाएगा, ये 80, एक्स का वैल्यू क्या है 80 प्लस 20, इसका मतलब कितना 80 प्लस 20 कितना 100, कितना 100। यस, हम लोगों ने छः के छः क्वेश्चन आउट कर लिए, यानी कि सिक्सर हमने लगा दिए, छः के छः क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गया और यही क्या हो जाएगा हम लोग का आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आपने क्या देखा कि एंगल ए निकल गया, एंगल सी निकल गया, एंगल बी भी 100 डिग्री है और एंगल डी भी क्या है 100 डिग्री। कैसे आया ये पता चला आपको? चलो तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, एक थम्स अप हो जाए, एक प्यारा सा लाइक कर देना और ध्यान से सुनो मेरी बात। अगला चैप्टर में हम लोग काफ़ी अच्छे से जो आपका चैप्टर है 11, ओके, कंस्ट्रक्शन ऑफ क्वाड्रिलेटरल, यानी कि चार भुजा चतुर्भुज को कैसे हम लोग बनाते हैं, क्या ऐसे बनावट रहती है, तो उसके अंदर में कंपास को जो जितने भी उसके अंदर में यूज होने वाले डिवाइडर, जो, जो भी है स्केल डिवाइडर, ये सब का चौड़ का है ना, तो उससे यूज करके हम लोग उस कंस्ट्रक्शन कैसे होता है वो सब पढ़ने वाले हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, और एक चीज़ और, इस प्रॉब्लम में मैं सभी प्रॉब्लम में कह रहा हूँ कि जितना भी एंगल निकालते थे ए बी सी डी या पी क्यू आर एस ऐसे निकलता था, उन चारों को ना आप ऐड कर करके देखना, हर बार 360 आना चाहिए। जैसे यहाँ पे 80 आया, 80 आया, 100 आया, 100 आया, तो देखो 100 प्लस 100 200, देखो 100 ये वाला 100 प्लस ये वाला 100 तो 200, और ये 80 80 कितना 160 होता है, तो 200 में 160 ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा 360, 360 डिग्री। क्लियर है? तो इसका मतलब जितना भी सिक्स प्रॉब्लम हमने अटेम्प्ट किया है तो छः के छः प्रॉब्लम में ए बी सी डी या तो निकाला हूँ या तो पी क्यू आर एस निकाला हूँ, तो ये चारों के चारों एंगल को ऐड कर करके देखना, अगर 360 360 360 आ रहा है, इसका मतलब है कि हमारा क्वेश्चन एकदम सही सही बना हुआ है, हमारा प्रॉब्लम जो है बिल्कुल एग्जैक्ट सही बना हुआ है। तो ये हमारा आज का ये टॉपिक खत्म होता है, ये चैप्टर खत्म होता है, ये चौथा पार्ट था। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटर, एक लाइक हो जाए, एक थम्स अप, थम्स अप हो जाए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। ठीक है, अब मिलते हैं मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों अब अगले नेक्स्ट वीडियो में। So take care and bye bye.